है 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 लो दोस्तों वेलकम बेक तुड़े गुर्राती चेस जोन ओपनिंग के बारे में अभी हम लोग डिसकस कर रहे हैं विश्प ओपनिंग पर बात सदगी विश्प ओपनिंग आप सभी जानते हैं एक होरी फाइव बिसी फोर तिसीदर विश्प ओपनिंग सेकर्ड बहुत सारे 50% गेम नाइट एप 6 से हुई है यहां पर वाइट दी थी करता है कि सीच्स ट्राइफ और दीफाइब नाइट एप 3 डीफाइब विश्प बीश्प बीश्प ओन टेक्स पॉन एक पॉन सेक्रिफाइस लेकिन नाइट जीफाइब बहुत ही जबदस्मूई है क्योगी एफ्जयोन को सपोर्ड करना तो मुश्किल हैं बहुत ही मुश्किल बिशकिनगा और नाइट जीफाइब के रिप्लाइब में ब्लाक भीशक करता है नाइट क्रोस एक आप इस डोस्ता यहां पर एक्त क्रोब्लेम यह गेम अब वाइट की फेवर में, completely वाइट की फेवर में, लेकिन वाइट को क्या करना चाहिए यहाँ पे, नाइट क्रोस रूख, यह बहुत ही बड़ी ब्लंडर है, इन्सोर, यहाँ पे वाइट अगर सॉर्ट कैसल कर लेता है, तो वाइट can win इस गेम, नाइट हेट और सिम्प्ली, यहाँ पे नाइट इन्टू हेट में, ख्लियरली लॉस टेको, विशब अप्टू चेक, किंग अप वन, विशब जी फोर, अब क्विन के पास एकी अप्शन है, क्विन देटो, देन, एकी, क्विन, सी थ्री, और एकी, चैप पूट, तो दोस्तों यह थी ट्रैप दूनों की ओर से, वाइट और ब्लैक, मिश्टेक अगर वाइट करता है, यहाँ पे हला की, वाइट प्लस दिखा रहा है, देखो आप वाइट प्लस बता रहा है, और यहाँ पे, अगर वाइट कैसल कर लेता है, तो यहाँ पे देखो वाइट का अगर आप उपर जा रहा है, वाइट, तो कम्प्लिटली वाइट की फेवर में गेम है, क्योंकि रूक ट्रैप है, चलिए next rap देखते हैं वियन ना गेम के बारे में आपने सुनाऊगा E45 नचे ट्री वियन ना के बारे में बहुत सारी opening ट्रैप है बहुत सारी continuous देख लेते दोस्तों चलिए यहाँ पे विएना गेम E4, E5 से उत्रहिए Nc3 सेकंड मूर अलग-अलग तरिके के मूर से सभी में दिखाऊंगा ब्लैक के लेगा BC5, BC4, Nc7, D3, Nc6, Qs5, Castle, Bg5 नाइट को पिनिंग करके नाइट D5 का आइडिया है, Qn8, Nf3, Nb6 और यहां पर नाइट D5 नाइट D6 थोड़ा रॉंग मू है, इसलिए आपको यहां पकर लिना है C7 पर प्रेशर फॉर्ट का अटक है, विशब B6 जाता है तो यहां जबज़स सेक्रिफाइस, Nf6 आप्टर G takes F6, P takes F6 and unstoppable checkmate will come in Q256 तो यह थी पहली ट्रैप विए ना गेम में, Nc3, Nc6 देख लेते इसमें, देखे त्यान से हरेक मूज, आप यह दोस्तो टोटल 15 ट्रैप से विए ना में, टोटल 15 इसका मतलब क्या हुआ, कि आप पूरे 15 ट्रैप देख लेते हो, तो विए ना गेम जो ओपनिंग है, उसके बार में, कंप्लेट लिए आपको समझा जाएगा और आप खेल भी सकते हो, वाइट से और ब्लैक से, दोनों तरिक से मैं दिखा रहा हूँ तो यहाँ पर नेक्स्ट टैप देखते है, मूज जो चेंज हुआ है, बी सी फाइव, उसके बढ़ लें, नाइट सी सी, नाइट सी सिक्स नाइट सी सिक्स के सामने जहाँ एक मूण है, एप पूर, ब्लैक रिप्लाई दिखाद देख देखते हैं, नाइट सी सिक्स a6 bc4 bg4 fx e5 after knight x e5 knight x e5 bishop takes d1 and a mate in 2 bishop f7 king e7 knight d5 queen sacrifice queen sacrifice or is it पहले लीगल मेट के बारे में भी कहा गया थी लीगल नाम के जो पहले एक प्लेयर था जिसने ओपनिंग बनाई थी लीगल स्मेट चलिए नेक्स ट्रैप देखते है ये थी सेकंड नॉमर की ट्रैप वेन ना गेम बेट e4 e5 nc3 अब nc6 common है इस गेम में जो अगल ओके f4 भी हम देख लेते है bc5 यहाँ पे ब्लैक अगर पहले विशब ड्यावलोग करता है bc5 instead of d6 वाइट खेलेगा knight f3 अब d6 इसके पहले वाली ट्रैप में क्या था कि विशब f8 पे था और बाहर नहीं था इस बाद ब्लैक ने पहले से जानबुसके भी सबको ड्यावलोग कर लिया बाद में d6 किया कोई बात नहीं f5 black place knight f6 h3 knight को stop करने के लिए यहाँ पे black break लेता है d5 से knight cross e5 अब knight cross e5 knight cross e5 के बाद idea क्या है d4 का पर पोई स्वापर्स लेकिन black अगर knight cross e4 करता है तो simple knight f3 okay queen h4 check भी आगा है अगर white ने सपोज knight cross c6 करती है तो queen h4 check और king e2 force moon queen check और इस परकार completely black winning चलिए next trap देखते है और यह वाली ट्रैपमेंट दोस्तो knight c3 knight c6 उसके बाद d6 के बतले accepted मतलब context point यहां bc4 queen h4 check king f1 bishop अब यहाँ पर checkmate की threat है best choice आपको defense दूसरी तरिके से करना होगा या तो queen exchange करके लेकिन अगर white ने g3 किया तो completely blunder आपके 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 pawn text g3 knight f3 pawn text pawn possible नहीं है इसमें रूप मतला है knight f3 g2 check king text g2 queen f2 check and d5 checkmate accept करने में कई बार सामने आला player अगर trap के बारे में जानता है तो इस प्रकार black भी आपके सामने जीच सकता है ओके next trap देखते दोस्तों VN गेम के ही सारी trap से ध्यान रखें इस गेम में e4, e5 knight f3, knight c6 ये दो मूँ है instead of f4 white यहाँ पर खेल दा है bishop c4 black reply देता है bishop c5 और यहाँ पर queen g4 attack on g7 black queen f6 से support करें अब यह double attack भी है यहाँ पर f2 पर attack चले यहाँ पर white के लिए best choice है mate बचाना नहीं attack 95 यह एक सार्प्राइंग मूँ करें allow कर रहे है queen को f2 पर allow कर रहे है queen takes f2 अब king के पास only option है लेकिन आप देख सकते हैं कि और भी दूसरा कोई check नहीं है black के पास अब black यह g6 को बचाने के लिए king f8 move कर देगा क्योंकि knight to the queen तो वापस आनी सकते और g6 मेरे इसाब से बहुत ही bad move है तो king f8 के बाद simple knight h3 queen patrick queen के पास कौन सा option है only one option d4 उसके बाद एक waiting move d3 black queen के लिए अगर space बनाता है विसाब b6 यहां से queen भाग सकती है अब जी क्रोस f6 bishop f6 check king e8 या okay knight f6 और meeting attack आ गया यहां पर और मेरे इसाब से completely यह गेम अब वाइड जेच सकता है तो यह trap देख लिजी next देखते है अब बस उसी लाइन में दोस्तों queen g4 वाली लाइन में move change करते हैं queen f6 black खेलता है उसके bishop f8 bishop से support देता है यह knight f3 यह एक blunder मुह है देखे एक हे मुह में कितनी सारी traps होती है actually मैं यहां पर white को खेलना चाहिए queen to g3 simple equal लेकिन knight f3 यह blunder है कैसे blunder है simple d5 or white will lost his face because of discovered attack or contact special बहुती short trap है तो कई बार आप queen g4 करके attack करने जाओगे आप trap के बारे में सोचोगे लेकिन black की यह best choice आप नहीं देख सकोगे d5 तो आप loss हो सकते हो वी एन अगे में काफी सारी traps है दोस्तो चलिए आज की लास्ट्रेप भी बता देता हूं ओके दोस्तो लास्ट्रेप में बहुत मज़ाएक आपको e4 e5 nc3 यहां पर black knight f6 खेल रहा है bc4 bc5 d3 d6 और यहां f4 allow f2 पे allow कर रहे है knight f2 पे allow कर रहे है f5 knight f4 देगा है कोई भी प्लेयर है knight f4 देने वाला यहां पर best choice है queen h5 checkmate की threat है black castle कर रहा है और knight f3 surprise मूं अगें यह rook आपका h1 पे मर रहा है after knight h1 knight g5 के बाद mating option 4 से h6 move और यहां पर knight f7 कोई alternative नहीं है black के पास इसलिए rook cross f7 queen और king h6 then f6 and white wins तके अराम से जीच सकते क्योंकि queen takes f6 possible नहीं है instead of queen g8 mate है और pawn takes f6 तो यहां पर जबर just one more piece active हो तो यह completely game white winning है अब आप देख सकते हो 90% आगे कोई defense भी तो नहीं है चलिए next video में हम देखेंगे और भी विए ना openings के बहुत सारे traps तो next video में मैं try करूंगा कि सारे traps आपको एकी वीडियो में बता दो क्योंकि और भी बहुत सारे opening traps हमें देखनी है इसलिए चैनल को subscribe करके दोस्तों आपके लिए बहुत ही बढ़िया बढ़िया सभी openings के लिए सारे traps में दिखांगा क्योंकि एक opening में बहुत सारे traps होती है जैसे हमने भी सब opening कि कितने सारे traps देखी तो वे ना game में भी इतने ही 15 इतने traps है तो यह खतम करने के बाद दूसरे opening भी साथ मिलेंगे चैनल को subscribe करो वीडियो पसंद आए तो 100 पसंद दूस्तों लाइक कीजिए शेर कीजिए इस पॉसिबल जल ही मिलेंगे जाहिन जाए गुद्धार